आज आपको ग्राम पंचाय को भाना ब्लोग पंच रुखी बार्ण नंबर पांच का एक कारणामा और दिखाते हैं हमारे चैनल में इसी पंचायत की 120 बोरी स्मिंट की जो लोगों के घरों में रखी हुई थी खराब हो चुकी थी अमारे चैनल में वो लोगों को दिखाई कि जो स्मिंट फ्राब होगे हैं मगर आज बार नमबर पांच में और स्मिंट की गोडियां यह आप देखें के सामने 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 यह आधी गोडियां 11, 10, 10 और आधी 10 गोडियां 9 और आधी 10 और स्मिंट की यहां पे पिछले देड़ साल से बढ़ी हुई है जो कि पत्थर बन चुपी है हमारे पहले जो खंड विकास अली का रही आए तो उन्होंने बड़े ही प्यार से बोला बड़े प्यार से बोला था कि स्मिंट बिल्कु ठीक है मगर यह देखिए माँ को दिखाऊंगा यह स्मिंट का हाल है जिसको बोते हैं कि बिल्कुल ठीक है यह देखो यह पफर बन गया है इसके ओपर देखो चट्टे यह पिल्कुल पफर है थोड़े से भी अगर इसको दोड़ेंगे तो यह दिख सकते हैं यह स्मिंट एक टैंक के लिए आया हुआ था संकारी पैसा खर्च हुआ था मगर हमारी पंचाइट ने इस स्मिंट को बहां उप्योग में नहीं लाया है जो कि बहुत ही हरांगी की बात है बहुत हरांग करन है कि पहले स्मिंट आरह हो दोगों के दारों ने दुकान के अंदर बढ़ा हुआ है मगर काम अभी तक किनि होआ है काम क्यों नहीं क्छाहिक पर्थान क्यों कुमख lidt की नील सबंगी है बडावय कि इसी पी जो मन्रिगा का काम देखना है उन्होंना क्यों अपनी अधा भेरेसमु से भार है मगर डिसर्ट तेमु मिर्मार शुची सिभ्री Moving का लिए और प्लमपार द्विए इसके बारे में हम बात करेंगे जो यहां जिसके लिए समधियर दॉन्हें कि मेता की बोडियां को इससे पहले fleeing कि हम करमचारी अधिकारी क्या करवाई करते हैं तो हमें बड़े ही ठंक से इस चीज को देखना है यह हमारे साथ कि ग्राम पंचायद भाणा बार नंबर पांच के निवासी सीरी प्रवीन कमार पुत्तर सुर्गय सीरी शुरिंदर कमार जिनके घर पे जिनकी दुकान पे यह स्मिंट रखा हुआ है इनका कहना है कि यह स्मिंट आज से डेट पहुने दो साल पहले इनी का काम चला हुआ तब से बाटर टेंग का काम जो मन्रेगा के द्वारा होना था उसके लिए आया हुआ था मगर आज स्मिंट जो आ है वो खराब हो चुका है आईए खुद इनकी जमानी सुनते हैं मौनु जी प्रभीन कुमार जी आप बताएं यह स्मिंट कब और किस लिए था यह था बाटर टेंग के काम के लिए पर फिरोनाएं एक साल से काम चला हुआ है इस तेंक लाग जानता है कि वह वह वारा पसु कैसे निकाले इस खड़े से आप एक चीज और बताएंगे एस्टीमेट बहां आपने लिया हुआ है एस्टीमेट की कोपी है जरह मेरे देखाना यह दिंए रहे देखो एस्टीमेट है और स्टीमेट के ऊपर यह लिखा हुब है यहनि के चारवाई चारवाई 6 का खड़ा बाटरे ते लिए मगर हाकिकत में यहacesाना है और उसके लिए जो समगरी आई हुई थी इन्हों ने बोला था तीस फुट बैग और इसके लिए समिंट का एक बैग आएगा और थत्तिस बैग इन्हों ने दिये थे एक बैग देना है इन्हों 49 बैग की रसीविंग ली थी और इस एस्टीमेट में लिखा हुए ले ले रही है आपका क्या कहना है तीन वार में जा चुका हूं और पंचाइद बोलती है में मड्ये मिटीर अच्छ यहrat रुपए यह तो मैं दुकान खड़ी कर दूंग यह गद्रांग काने जाला चारे ऐसाफ से खर्च कर रहे हैं बातलब से खर्च कर रहे हैं आपने इसकी स्काइद कभी खंड पिकासादीकारी पंचरुखी के समक्स या प्रधान के समक्स रखी थी एक्चुली मैं मेरे पास बर्कर है दुकान में फनीचर की दुकान है ठीक है तो मैं ज्यादा दोड़ भाज ने कर सकता हूं इसलिए मैं अपनी दुकान में बीजी रह कारे हैं इनके पिता के नाम से ये टैंक मजूर हो था जो कि अब इस दुनिया में नहीं है उनका स्वर्ग बास हो चुका है उनकी तमन्ना थी उनके जीते जी ये कारे नहीं हुआ मगर बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है इनकी पीड़ा को ये खुद समझते हैं प् काम को बनाने के दिशा नर्देश अपने एस्टीमेट में जारी किये थे उससाब से वो काम भी नहीं हुआ है और दस बोरी स्मेंट की जो की पत्थर बन चुकी है अब इसकी भरपाई इसकी जिम्मेवारी किसकी होगी कौन इसकी जिम्मेवारी लेता है ये तो अभी सर्म की बात है कि इस पंचाईथ में ना जाने कौन सा ग्रेंड लग चुका है जो कि विकास कारेयों के उपर पूर्ण रूम से बिराम लगा हुआ है और समेंट जो लोग आया हुआ सरकारी पैसे से मगर ये भूल रही है पंचाईथ की सरकारी पैसा नहीं है लोगों का पै